Mandsaur कोतवाली पुलिस ने कोरोना कर्फ्यू में खुली दुकानों पर की कार्रवाई, धारा एक में की जाएगी आगे की कार्रवाई और दुकान के बाहर बैठे कुछ लोगों को भी पुलिस थाने पर लेकर आई है। थाना प्रभारी अमित सोनी ने कहा, करेंगे आगे कार्रवाई, अभी लेकर आए हैं इनको थाने पर। मंदसौर में कोरोना कर्फ्यू लगा हुआ है, उसके बावजूद भी लोग दुकानें खोल रहे हैं, उन्हें किसी का डर नहीं है, किसी का खौफ नहीं है, इसीलिए बेखौफ होकर दुकानें खोल रहे हैं और शहर में घूम रहे हैं। मंदसौर कोतवाली पुलिस ने आज खुली दुकानों पर कार्रवाई की है, जिसमें देखने में आया था कि दुकान खोलकर सामान बेचा जा रहा था, जिस पर पुलिस को सूचना मिली और दुकान के मालिक और कर्मचारियों को थाने पर लाया गया है। कोतवाली थाना प्रभारी अमित सोनी ने बताया कि इन लोगों पर धारा एक के तहत कार्रवाई की जाएगी और दुकानों के बाहर बेवजह बैठे लोगों को भी पुलिस उठाकर लाई है और जिन लोगों को पुलिस लेकर आई है, उनको गाड़ी में बिठाने के लिए पुलिस को काफी संघर्ष करना पड़ा है, क्योंकि वह लोग पुलिस के हाथ छुड़ाकर भागने की कोशिश कर रहे थे, पर पुलिस द्वारा संघर्ष के बाद उनको कोतवाली थाने लाया गया है। कोतवाली थाना प्रभारी अमित सोनी ने बताया कि घूमने वाले और मास्क नहीं लगाने वालों को भी समझाइश दी जा रही है, घर पर रहें, सुरक्षित रहें, क्योंकि तेजी से कोरोना की बीमारी बढ़ने लगी है। पर देखने में आ रहा है कार्रवाई होने के बाद भी लोग निठल्ले होकर शहर में घूमते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे लोगों को प्रशासन को एक दिन के लिए अस्थायी जेल में बंद करना चाहिए, जिससे इन लोगों को सबक मिल सकेगा और घरों से बेवजह निकलना बंद करेंगे, क्योंकि पुलिस ने लाख प्रयास कर लिया है मंदसौर की जनता से और अपील भी कर रही है पुलिस, घर पर रहें, सुरक्षित रहें, बेवजह घरों से नहीं निकलें। पर उसके बावजूद भी बिना खौफ के शहर में कोरोना कर्फ्यू के समय भी लोग निकल रहे हैं।
लॉकडाउन में सभी तरफ पुलिस मुस्तैद है और कार्रवाई कर रही है। जो लोग लॉकडाउन का उल्लंघन करते हुए पाए गए हैं उनके विरुद्ध कार्रवाइयाँ की जा रही है और दुकानें खुली उनके विरुद्ध एक सौ अठासी की कार्रवाई की जा रही है। लोगों को चलते हुए समझाइश भी दी जा रही है, अनावश्यक सड़कों पर भ्रमण ना करें, अपना ध्यान रखें और समाज का ध्यान रखें।
कुछ लोगों को उठा के भी लाए हैं।
कुछ लोगों को अभी बुलाया गया है जो बेला वजह बैठे हुए थे, उनसे पूछताछ करके और कार्रवाई की जाएगी।